Hello everyone, good morning and welcome back to Manisha Rani vlogs. तो सुबह के बज रहे हैं सात और यहाँ पे मैंने अपना मॉर्निंग का थोड़ा बहुत कुछ स्टडी और सूट वगैरह ख़त्म कर लिया था। उसके बाद मैं आ गई थी मैम का करेंट अफेयर्स का क्लास करने। तो यहाँ पे मैं, मेरे से पूछा जा रहा था कि मैम क्या बता रही है, हेडफोन लेके मैं क्यों बैठी हूँ। तो मैम का है ना माइक ख़राब था दो दिनों से, तो मुझे सुनने में बहुत दिक्कत हो रही थी। तो इसके लिए मैं यहाँ हेडफोन लेके बैठी थी कि अगर सुनने में कोई सी भी दिक्कत आएगी तो मैं जो है ईयरफोन का यूज करूँगी, ताकि मैम की आवाज़ को अच्छे से सुन पाऊँगी, तभी तो समझ आएगा ना। सो या मैं वेट कर रही थी, मैम है ना अभी थोड़ा बहुत नॉर्मली बता रही थी, अपना वो प्रचार करने लग जाती है ना बीच बीच में कि मेरा बुक खरीद लो, सी ए रफ्तार आ गया है, ये वो, तो मैं उसको स्किप कर देती हूँ। उसके बाद ये देखो एक बहुत ही ज़रूरी अपॉइंटमेंट हुआ था, तो मैं क्लैप करके यहाँ पे अप्रिशिएट कर रही थी और याद करने की कोशिश कर रही थी। और बीच में फिर से ऐड आ गया था, तो मैं यहाँ पे आप लोगों को बाय बाय करके अपना क्लास करने लगी थी। उसके बाद बज जाते हैं आठ, मतलब साढ़े सात आठ बजे के बीच का टाइमिंग होता है और मैंने अपना आधा ज्योग्राफी का क्लास ख़त्म कर लिया था। तो मेरे लिए आ जाती है गर्मा गर्म चाय। और यहाँ पे जैसा आप देख पा रहे होंगे कि सर ना हाइड्रोस्फेयर के बारे में पढ़ा रहे थे। तो ये ज्योग्राफी का चैप्टर है, जलमंडल इसको हिंदी में बोलेंगे। और मैं जल्दी जल्दी में चाय पीने गई तो मेरा यहाँ पे हाथ ही जल गया। पर कोई नहीं, जो डर गया चाय से वो मर गया, क्योंकि चाय ही जीवन है, जैसा कि जल ही जीवन है। तो आप लोग भी अगर मेरी ये वक्तव्य आप सभी को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कर देना। सो या इसके लिए मेरा एक प्यारा सा दिल आता है जो कि मेरे चाय के नाम जाता है। और आप सभी के लिए भी आप लोग प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लो, और जो लोग भी मेरे video को अप्रिशिएट करते हैं उनके लिए भी वो हार्ट था। सो फाइनली अभी देखो क्लास तो थोड़े टाइम बाद ख़त्म हो ही जाएगा, तब तक पहले मैं अपना चाय ख़त्म करूँगी। और जैसे बीच-बीच में आप लोग सोचते होंगे कि मैं कैसी पढ़ाई करती हूँ, बीच में बात कर लेती हूँ, ऐसा कुछ है नहीं। जनरली मैंने सारे चैप्टर को ना पहले पढ़ा हुआ है, तो इस बार रिवाइज़ कर रही हूँ, इसलिए उतना ज़्यादा फोकस करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। और यहाँ पे उसके बाद मैं आ जाती हूँ अपने गार्डन में आप सभी को दर्शन कराने। मैंने सुना बाहर की आंटी बोल रही थी कि अरे वाइट वाला फ्लावर बहुत मस्त खिला है, तो मैं दौड़ते हुए आई और उस सीन को रिकॉर्ड कर लिया।
और यहाँ पे मेरा जो Washing machine है ना, उसका तीस साइकिल पूरा हो गया था। तो मुझे तीन दिन पहले ही नोटिफिकेशन आ गया था कि आप अपना ड्रम क्लीन कर लो, पर मुझे नीड पड़ा ना तो मैंने ड्रम क्लीन करने के बजाय एक दिन कपड़ा भी वॉश कर लिया। फिर सोचा नहीं यार, रिस्क क्या ही लेना। तो मैंने यहाँ पे पाइप वगैरह सेट कर लिया था और यहाँ पे ना मैंने लाइन दिया हुआ था Washing machine में। तो जनरली ना हम बच के ये कर, कोशिश करते हैं कि जब अंदर कपड़ा वगैरह डाल दे तब जाके लाइट दे। और यहाँ पे मुझे करंट लग गया था, बट मैं video शूट कराने में इतनी बिजी थी कि मैंने उसे इग्नोर किया। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ही सर्फ डाला है। जनरली इसमें सर्फ नहीं डालना होता है, इसके लिए कुछ और प्रोडक्ट आता है, तो वो मैं नहीं ख़रीद पाई हूँ, बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी और ध्यान से उतर जाता है। तो मैं थोड़ा सा सर्फ डाल देती हूँ ड्रम क्लीन करते टाइम। तो यहाँ पे आप सब देख पा रहे होंगे कि जैसे कि ड्रम क्लीन के लिए अलग से ऑप्शन आता है, तो मैंने कंफर्म कर दिया है। Two minute and nineteen sorry two hours and nineteen minute तक ये आपका चलने वाला है ड्रम क्लीनिंग। तो यहाँ पे सिक्योरिटी चेक हो गया है और मैंने सोचा कि चलो इसको लगा देते हैं फिर पढ़ाई करेंगे। और उतने में मम्मी चली जाती है मार्केट और मार्केट से लेके आती है ताज़ी ताज़ी फ़िश। ये आप लोग देख सकते हो, ये ना हमारे यहाँ बचवा मछली मिलता है, तो ज़िंदा बचवा हम लोग ख़रीद कर लाए थे क्योंकि फ्राइडे था। और मम्मी ना फ़िश को धो के और फ्रिज में रख देती हैं क्योंकि मुझे अभी ऑफिस जाना है, तो वो मेरे लिए ना नाश्ता बनाने लगती है। तो मैं सोचती हूँ चलो आज पपाया मैं ही कट कर लेती हूँ, उसके साथ मुझे मिलता है सेकेंड टाइम का चाय। तो मैं यहाँ पे चाय की ऐड कर रही थी, ताज़ा होले और बहुत सारे चाय का नाम ले रही थी। और थोड़ा इंजॉयमेंट भी ज़रूरी होता है ना बीच बीच में, तो वही मैं मस्ती करते हुए चाय पी रही थी और पपाया कट कर लिया था। सो या उसके बाद जल्दी से जाती हूँ, नहा धो के पूजा पाठ करके आती हूँ और चेक करती हूँ अपना मशीन जो कि हो गया था क्लीन। जैसा आप लोग देख सकते हो इसका ड्रम कुछ ज़्यादा ही क्लीन लग रहा था। फुल एंड फाइनल कर लिया था मैंने। और अब बारी आती है इसके जो आउटलेट पाइप है ना उसमें चेक करने की, अगर कुछ गंदा वगैरह या फिर आपका सिक्का या फिर कुछ भी अगर कपड़ों के साथ अंदर चला जाता है ना, तो ये जब आप ड्रम क्लीन करते हो उस टाइम गंदगी सब बाहर इस आउटलेट पाइप से बाहर आ जाती है। तो मैंने चेक किया, मेरा उतना भी ज़्यादा ड्रम अभी गंदा हुआ नहीं था, पर कोई नहीं, मशीन ने नोटिफिकेशन दिया तो मैंने उसको क्लीन कर दिया। सो या ये सक्सेसफुली मैंने कर लिया था। उसके बाद बारी आती है फ़िश को फ्राई करने की। तो मम्मा ने यहाँ पे हल्दी और कॉर्नफ्लोर डाल दिया था क्योंकि बेसन नहीं था, और मेन टाइम पे याद आता है ना कि मिर्ची पाउडर भी नहीं है, तो उस टाइम मैं ना दौड़ते दौड़ते जाती हूँ और बगल के दुकान से ख़रीद के ले आती हूँ, क्योंकि फ़िश फ्राई और Fish curry बन रहा है तो ज़रूरी है ना यार, वो सब नहीं रहेगा तो कैसे टेस्टी बनेगा।
और उसके बाद मम्मा जो है इसमें करी लीव्स और आपको जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल के मिक्स कर देती हैं, ताकि इसका जो टेक्सचर है ना और भी अच्छा हो जाता है। फ्राई फ़िश का ही आप अगर ऐसे जनरली खाओगे तो उसका एक टेस्ट ही अलग हो जाता है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे फ़िश फ्राई होने लग गया था और मैंने अपना नाश्ता ख़त्म कर लिया था और पेट भरा हुआ था, इसलिए ये यम्मी सा फ़िश फ्राई देख के भी मैं खा नहीं पाई और ऑफिस के लिए देर हो रही थी तो मैं निकल जाती हूँ। और मॉर्निंग में आज नाश्ते में मैंने खाया था चिकन करी, रोटी और थोड़े से चावल। तो आज मैं लंच भी लेकर नहीं गई थी। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मौसम कितना ज़्यादा ख़राब हो गया था, पूरे दिन अंधेरा छाए हुए था और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। तो ये देखो मैं यहाँ पे मटकते हुए बारिश में भीगते हुए आ जाती हूँ और आप लोगों को दिखाने के लिए फिर से देखो ऑलरेडी मेरा बैग भीगा हुआ है, फिर से ढीठ की तरह बारिश में चली जाती हूँ video बनाने। उसके बाद मैं खाती हूँ फिर से ब्रिटानिया का ये केक मार्बल वाला, जो कि वनीला प्लस चॉकलेट फ्लेवर का मिक्सचर है। तो चाय पीने से पहले मैं ये खा रही थी और ये खाने में मुझे ना उतना अच्छा लग नहीं रहा था, काफ़ी सॉगी सा था और एकदम गंदा सा टेक्सचर इसका लग रहा था। इससे अच्छा तो नॉर्मल दूसरा केक ले आती तो मेरा दिल ही खुश हो जाता, पर कोई नहीं, अलग-अलग चीज़ों को ट्राई करते रहना चाहिए बीच-बीच में। और यहाँ पे हम लोग ना शाम की चाय पी रहे थे सब बैठ के और गपशप चल रही थी और मैं तो पता नहीं क्यों हमेशा दांत निपोड़ते रहती हूँ। और यहाँ पे मैं करती हूँ कैमरा मैन की एकदम क्लास लगा देती हूँ, क्योंकि हर समय ना ऐसा मेरे फेस पे जूम करके video बनाया जाता है, जो कि मुझे कतई पसंद नहीं आता है। सो, पता नहीं मैं किस बात पे दांत फाड़े जा रही थी। अगर आप सभी को भी मेरी हंसी देख के हंसी आई हो तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करना। और ये सब आप लोगों के लिए नहीं था, ये कैमरामैन के लिए था कि बहुत ही वाहियात कैमरामैन है जैसे कि। अगर आप सभी को भी ऐसा लगता है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब करो और कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर बताना। देख सकते हो कुछ ज़्यादा ही क्लोजअप से मेरा video लिया गया था, फिर भी मैं ढीठ आप लोगों को बोल रही थी कि लाइक कर दो, लाइक कर दो। उसके बाद मैं चाय ख़त्म करके आती हूँ और अपना सीजीएल का दो सेट बनाती हूँ। उसके बाद जो क्वेश्चंस मैंने छोड़े थे मैथ्स के, रीजनिंग के, जीके जीएस के, उसको ना मैं अपने फ़ोन से ही जो ऐप खोल के और यहाँ पे सॉल्यूशन देखने लगती हूँ। और जो गलती हुई थी तो क्यों गलती हुई थी वो भी देखने लगी थी, क्योंकि अब एग्ज़ाम में ना बहुत कम ही टाइम बचा हुआ है। सो या मैं कर रही थी रिवीजन और रिवीजन करने के बाद मैं यहाँ से उठ के जाती हूँ किचन में। तो आप लोग देख सकते हो जैसा कि आज हमारे यहाँ बना है fish curry, yummy yummy delicious सा। तो यहाँ पे मम्मा ने इसको इतने अच्छे से मतलब जैसे ही कढ़ाई से ढक्कन हटाया ना, मेरा तो मन कर रहा था कि कढ़ाई लेके ही जल्दी से बैठ जाऊँ खाने, पर ऐसा करती तो मम्मा इसी कलछी से दो कलछी ना लगा देती मुझे, पर क्या कर सकते हैं, खाने को तो मिल ही जाएगा <laughs> मुझे, पहले पिटाई लगता है, पर कोई नहीं। अभी हम लोग देखो मम्मा सर्व कर रही है तो हम लोग सब अभी अपना डिनर कंप्लीट करने वाले हैं।
तो अभी जब सर्व हो ही गया है Fish curry तो देखो ये रहा मेरा प्लेट। तो यहाँ पे मैं खाने वाली हूँ ह्यूज सा फ़िश हेड, जो कि मेरा फेवरेट पार्ट है। अगर मैं फ़िश खाती हूँ तो फ़िश का हेड ज़रूर खाती हूँ। तो आप में से कौन-कौन मेरे जैसे हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सो या यहाँ पे मैंने स्टार्ट कर दिया था अपने फ़िश हेड पे प्रहार करने का, जो कि है मेरा रात्रि का आहार। तो मैं तो मज़े से मछली खा रही हूँ। आप सब में से कौन-कौन हो जो सावन में मेरी तरह मीट मछली खा रहा है, वो लोग ज़रूर बताना। मैं जानती हूँ ये अच्छा नहीं होता है, पर दो महीने का सावन है तो उतना दिन तक कौन वेट करेगा यार। और मेरे से तो बिल्कुल भी वेट नहीं हो पाता, इसलिए मैं तो इस सावन दबा के खा रही हूँ चिकन, जो कि है गलत I know, but क्या कर सकते हैं, पापी पेट का सवाल है ना। सो, अगर आप सभी को मेरी व्लॉग अच्छी लगती हो तो प्लीज़ यार सपोर्ट कर दो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स के साथ भी video को शेयर किया करो, ताकि मैं और भी यूनिक यूनिक video लेके आया करूँ आप सभी के लिए। और अभी मैं अपना डिनर कंप्लीट करूँगी, उसके बाद जो बाकी का स्टडी है ना वो करूँगी। फिर मुझे एक फॉर्म भी अप्लाई करना है तो वो भी करना है। इतना ज़्यादा रात भी हो गया था, मतलब कि साढ़े नौ दस बजने वाले थे और शाम से ही भूख लगा हुआ था। तो मैं तो भैया बिना किसी की परवाह किए हुए जल्दी जल्दी से खाए जा रही थी ठूस ठूस के और आनंद लिए जा रही थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिलीशियस बना था। आप सबको देखने में कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और किसका किसका favourite nonveg fish curry है वो लोग भी video को लाइक कर दीजिएगा। सो या stay tune for more updates, support me and subscribe my channel. मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।